हेलो फैमिली, नमस्कार। एक बार फिर से हाजिर हो गई हूँ आप सबके लिए एक हेल्पफुल video लेकर। जैसे कि Friends, आप सबके बहुत से कमेंट्स आ रहे हैं कि मैम मेरा नौवां महीना लग गया है, मेरी डिलीवरी कब हो, कब मेरा बच्चा मेरे पास आएगा। मुझे पता है जब नौवां महीना लगता है ना तो बस जो वेट होता है ना वो ख़त्म हो जाता है, जो इंतज़ार का घड़ा होता है वो पूरा भर चुका होता है, फिर छलकने लगता है, मतलब फिर वो वेट हमसे होता ही नहीं है। सारा जो एक्साइटमेंट होता है ना वो और ज़्यादा बढ़ने लगता है कि बस जल्दी से डिलीवरी हो जाए और बेबी मेरे पास आ जाए। हर माँ के साथ ऐसा होता है। जब नौ महीने तक वो अपने बच्चे को घर में पालती हैं, घर में उसको रखती हैं, तो जैसे ही नौवां महीना लगता है ना तो बस वो ये चाहती है जल्दी से बेबी आए और मैं उसको देख लूँ एक बार मेरा बच्चा कैसा है। अब आप लोग ये जानना चाहती हैं कि डिलीवरी कब होगी मेरी, बहुत ज़्यादा टेंशन ले रही हैं, तो आप बिल्कुल टेंशन मत लीजिए। आज के इस video में मैं आपको यही बताने वाली हूँ कि आपका नौवां महीना लग गया है, अब आपकी डिलीवरी कब होगी, कौन से ऐसे लक्षण हैं, कौन से ऐसे संकेत हैं जो आपको बता देंगे कि आपकी डिलीवरी अब होने वाली है, जिससे कि आपकी जो खुशी है वो और दोगुनी हो जाए। इसीलिए आप सबसे रिक्वेस्ट है, video को आप पूरा देखें, ध्यान से देखें, चैनल को Subscribe करके नोटिफिकेशन बेल ऑन ज़रूर करें और ऑल पर क्लिक कर लें। हमारा बेबी केयर चैनल भी है, आपकी डिलीवरी होने वाली है, आगे आपको बेबी केयर टिप्स की ज़रूरत पड़ेगी, इसीलिए बेबी केयर चैनल को भी जल्दी से Subscribe कर लीजिए। बहुत हेल्पफुल video आपको उस चैनल पर देखने को मिलेंगे आपके बच्चे से जुड़े हुए। चैनल का लिंक मैंने video के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है और कमेंट्स में भी पिन कर रखा है। जल्दी जल्दी चैनल को Subscribe कर लीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं अब आज का video. तो फ्रेंड, जैसे ही आपका नौवां महीना स्टार्ट होता है और नौवें महीने का सैंतीसवां वीक स्टार्ट होता है, उसके बाद आपकी डिलीवरी कभी भी हो सकती है। 37 वीक लगने के बाद डिलीवरी कभी भी हो जाए, कोई दिक्कत नहीं है। मतलब नौवें महीने का एक हफ्ता निकलने के बाद आपकी डिलीवरी कभी भी हो जाए, कोई दिक्कत नहीं। डिलीवरी का जो नौवें महीने में सही समय होता है सैंतीसवें हफ्ते से चालीस हफ्ते तक होता है। मतलब सैंतीसवें हफ्ते से चालीस हफ्ते तक आपकी डिलीवरी कभी भी हो जाए बहुत अच्छी होती है। लेकिन अगर इससे ज़्यादा टाइम हो जाता है और आपको labour pain नहीं आता है अपनी डिलीवरी डेट तक, तो काफ़ी ज़्यादा चांसेस होते हैं कि उनकी सिजेरियन डिलीवरी हो, क्योंकि या तो उनको कोई कॉम्प्लिकेशन है या बच्चे ने सही पोजीशन नहीं ली है जन्म की, तभी उनको समय पर labour pain नहीं आ रहा है। मतलब काफ़ी सारे रीज़न हो सकते हैं। इसीलिए अगर आपका चालीस हफ्ता भी निकल गया है, डिलीवरी डेट भी निकल गई है, तो आप तुरंत अपने डॉक्टर के पास जाएं और डॉक्टर से सलाह लें कि labour pain क्यों नहीं आ रहा है। अगर पॉसिबल हुई आपकी नॉर्मल डिलीवरी तो डॉक्टर आर्टिफिशियल पेन देकर आपकी नॉर्मल डिलीवरी कर देगा। लेकिन अगर नहीं हुई, कोई कॉम्प्लिकेशन हुई, बच्चे की पोजीशन गलत हुई, तो डॉक्टर फिर आपको सिजेरियन डिलीवरी की सलाह देगा। तो आपको वही करना चाहिए। बच्चे की सेफ्टी ज़रूरी है। मैं आप लोगों से बार बार कहती हूँ, बच्चे की सेफ्टी ज़रूरी है, डिलीवरी नॉर्मल हो या सिजेरियन हो।
ठीक है, सिजेरियन में थोड़ा सा टाइम लग जाएगा, लेकिन घबराएं बिल्कुल नहीं। एक टाइम पीरियड ही बच्चे का रहने का होता है पेट में, उससे ज़्यादा आपको वेट नहीं करना चाहिए। मतलब केवल और केवल अपनी डिलीवरी डेट तक ही वेट करना चाहिए जो डॉक्टर ने आपको दी हुई है, अल्ट्रासाउंड की नहीं, जो एलएमपी के अकॉर्डिंग डॉक्टर ने आपको दी हुई है। तो सैंतीस से चालीस हफ्ते तक आपकी डिलीवरी कभी भी हो सकती है। उसके कुछ लक्षण हैं जो मैं आपको बताऊंगी, जिससे आप पहचान पाएंगे कि अब इस वीक में आपकी डिलीवरी हो जाएगी या कुछ ही दिन में आपकी डिलीवरी हो जाएगी। क्योंकि जब आपकी डिलीवरी होने वाली होती है तो आपका शरीर कुछ ऐसे संकेत देने लगता है, आपके अंदर कुछ ऐसे चेंजेस आने लगते हैं जिससे आप आसानी से पहचान पाएंगी कि आपकी डिलीवरी कितने दिन में होने वाली है। पहला इसका लक्षण होता है कि जैसे आपका नौवां महीना लगता है, आपकी पेल्विक एरिया की जो मसल्स होती हैं वो फ्लेक्सिबल बनना स्टार्ट होती हैं, क्योंकि आपका बच्चा हेड डाउन पोजीशन में आता है और बच्चे के हेड का प्रेशर आपके पेल्विक एरिया पर पड़ने लगता है, जिस वजह से नीचे के एरिया की जो फ्लेक्सिबिलिटी होती है वो बढ़ने लगती है। मतलब नीचे का जो एरिया है, आपका पेल्विक एरिया है, वो लचीला बनने लगता है, जिससे कि आपकी नॉर्मल डिलीवरी आसानी से हो। और ऐसा होने के साथ क्या होता है, आपका कमर दर्द बढ़ जाता है, आपको कमर में ज़्यादा पेन होने लगता है। तो पहला लक्षण तो यही है, अगर आपको नौवें महीने के किसी भी वीक में कमर दर्द होने लगा है, बहुत तेज़ी से होने लगा है, तो इसका मतलब है आपकी डिलीवरी अब कुछ ही दिन में होने वाली है। दूसरा लक्षण, आपको जब नौवें महीने में लगने लगे, आपका जो पेट है वो ऊपर की तरफ बिल्कुल खाली हो गया है, सब कुछ ऐसा लग रहा है आपको कि नीचे की तरफ आ गया है, आपको ऐसे लगने लगेगा कि गोल सा नीचे कुछ फुटबॉल की तरह हो गया है आपका पेट, ऐसा आपको फील होने लगेगा। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जब आपकी डिलीवरी होने वाली होती है तो बच्चा ऊपर की जगह छोड़ देता है, नीचे आपके पेल्विक बोन में फिक्स होने लगता है नॉर्मल डिलीवरी के लिए। इसीलिए आपका जो पेट का ऊपर हिस्सा है वो खाली हो जाएगा और नीचे ही आपको पूरा प्रेशर, पूरा पेट आपको नजर आएगा। ये दूसरा सिम्टम हुआ जिससे आप पहचान सकते हैं कि आपकी डिलीवरी कुछ ही दिन में हो जाएगी, अब जल्द ही आपको labour pain आने वाला है। इसके बाद तीसरा लक्षण, आपको पेट के निचले हिस्से में भी दर्द बढ़ जाएगा, हल्का हल्का पेन आपको रहने ही लगेगा और साथ में प्राइवेट पार्ट में भी आपको दर्द होगा। जब भी आप यूरिन पास करते हैं तब आपको प्राइवेट पार्ट में दर्द होगा, उठते हैं, बैठते हैं, चलते हैं, करवट लेते हैं, इन सारी चीज़ों में आपको प्राइवेट पार्ट में दर्द होने लगेगा। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि बच्चा अपने जन्म की सही पोजीशन ले लेता है, जिस वजह से आपके पेल्विक एरिया पर, पेल्विक बोन पर प्रेशर पड़ता है और आपके प्राइवेट पार्ट में दर्द होने लगता है। तो ऐसा अगर आपको फील होता है तो मतलब आपकी डिलीवरी अब जल्द ही कुछ ही दिनों में होने वाली है। चौथा लक्षण, आपके प्राइवेट पार्ट का जो डिस्चार्ज है वो बढ़ जाएगा। पहले होता था थोड़ा थोड़ा होता था, अब ज़्यादा होने लगेगा। अब जो डिस्चार्ज होगा वो बहुत ज़्यादा गाढ़ा होगा, बिल्कुल थिक होगा, बलगम की तरह होगा।
आप यूरिन पास करते हैं तो भी आ सकता है, आपकी पेंटी में भी लगा दिख सकता है। इसका कलर गुलाबी भी हो सकता है क्योंकि इसमें ब्लड की धारियाँ होती हैं, ठीक है, और इसका कलर सफ़ेद भी हो सकता है, या फिर आपको पानी जैसे बूंद बूंद गिरने जैसा डिस्चार्ज भी हो सकता है। आप देखेंगे थोड़े थोड़े टाइम में आपकी पेंटी गीली हो रही है, पानी की तरह बूंद बूंद करके निकल रहा है। तो ये सिम्टम है कि जल्द ही आपकी पानी की थैली फटने वाली है और आपकी डिलीवरी जल्द ही होने वाली है, क्योंकि जब बूंद बूंद करके पानी जैसा गिरता है इसका मतलब है कि आपकी डिलीवरी में अब बहुत कम समय बाकी है, जल्द ही आपका वाटर ब्रेक हो जाएगा या फिर आपको जल्द ही labour pain आ जाएगा। हाँ, एक बात मैं आपको बता दूं, अगर आपका वाटर ब्रेक होता है, मतलब पानी निकलने लगता है, आपके कपड़े गीले होने लगते हैं, तो आपको labour pain का वेट नहीं करना है, क्योंकि कई महिलाएं होती हैं कि उनका वाटर ब्रेक हो जाता है और उनको labour pain नहीं आता है तो वो वेट करती रहती हैं। डियर नहीं, ऐसा आपको नहीं करना है। आप ऐसा करेंगे तो बच्चे तक इन्फेक्शन पहुंच सकता है, बच्चे को दिक्कत हो सकती है। इसीलिए जैसे ही आपको लगे कि वाटर ब्रेक हो चुका है, पानी निकलने लगा है यूरिन के रास्ते से, तो आपको तुरंत हॉस्पिटल जाना चाहिए, पेन का वेट नहीं करना चाहिए। इसी में आपकी समझदारी है और आपके बच्चे की सेफ्टी भी है। अगला लक्षण है, जब आपकी डिलीवरी में कुछ ही घंटे बाकी हैं तो आपको लूज मोशन होने लगेंगे, आपको स्पॉटिंग होने लगेगी। तो अगर आपको भी नौवें महीने में लूज मोशन होने लगे, आपको ब्लीडिंग स्पॉटिंग होने लगे या फिर आपका वाटर ब्रेक हो जाए, तो इन तीनों कंडीशन में ही डिलीवरी आपकी कुछ ही घंटों में हो जाती है। मुश्किल से 10 से 12 घंटों में आपकी डिलीवरी हो जाती है। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये लक्षण सारे जानकर आपको काफ़ी ज़्यादा तसल्ली मिली होगी और आप इन सारे लक्षणों को अपनी बॉडी में अब्जॉर्ब कीजिए, अच्छे तरीके से देखिए, नोटिस कीजिए और पहचान लीजिए कि आपकी डिलीवरी अब कुछ ही दिनों में या कुछ ही घंटों में होने वाली है। सो मिलती हूँ आप सबसे अब अगले video में। डिलीवरी की गुड न्यूज़ का वेट करूंगी। सब लोग अपना एक्सपीरियंस जरूर Share कीजिएगा, जो गुड न्यूज़ है वो भी Share कीजिएगा। आपको baby boy हुआ, बेबी गर्ल हुई, कैसे आपकी डिलीवरी रही। सो मिलती हूँ आप सबसे अब अगले video में। Bye bye, thank you so much.